प्रत्येक माह ग्रहों के राजा सूर्य जब एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं तो उस दिन को संक्रांति कहा जाता है। पंचांग के अनुसार साल में 12 संक्रांति मनाई जाती है। अभी मार्गशीर्ष माह चल रहा है। 16 नवंबर 2022 को सूर्य तुला से वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। इसे वृश्चिक संक्रांति कहा जाएगा। वृश्चिक राशि में सूर्य 15 दिसंबर 2022 तक विराजमान रहेंगे। सूर्य की उपासना के लिए ये दिन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस बार वृश्चिक संक्रांति पर बेहद ही शुभ संयोग बन रहा है। इस दिन काल भैरव जयंती भी मनाई जाएगी। तो आइए जानते हैं वृश्चिक संक्रांति का पुण्यकाल और इसका महत्व। सूर्य राशि परिवर्तन शाम को सात बजकर उनतीस मिनट तक तुला से वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। वृश्चिक संक्रांति पुण्यकाल दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से शाम को पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक, कुल अवधि पाँच घंटे चौबीस मिनट की वृश्चिक संक्रांति का महापुण्यकाल दोपहर को तीन बज के अड़तालीस मिनट से शाम को पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक, कुल अवधि एक घंटा अड़तालीस मिनट तक। वृश्चिक संक्रांति का महत्व। वृश्चिक संक्रांति पर सूर्य को जल अर्पित करने के साथ श्राद्ध और पितृ तर्पण कार्य करना उत्तम माना जाता है। देवी पुराण के अनुसार जो इस दिन पवित्र नदी में स्नान के बाद दान पुण्य करता है, उसके समस्त पाप खत्म हो जाते हैं और गंभीर बीमारियों से छुटकारा मिलता है। वहीं सूर्य की उपासना करने से पराक्रम, बल, तेज, यश, कीर्ति मिलती है। कहते हैं इस दिन सूर्य को तांबे के लोटे में जल, लाल चंदन, लाल फूल, कुमकुम मिलाकर चढ़ाएं। साथ ही सूर्य चालीसा का पाठ करें। इससे तमाम दोष खत्म होते हैं। भक्तों, वृश्चिक संक्रांति के दिन पूरा दिन ही शुभ माना जाएगा, लेकिन दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से शाम को पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक का समय पुण्यकाल है। इस वक्त में दान पुण्य करने से व्यक्ति के सभी दुख और कष्टों का अंत हो जाता है। वृश्चिक संक्रांति के दिन लोग अन्न, वस्त्र आदि का दान करते हैं। इस दिन दान और स्नान को काफी पवित्र माना गया है।
जय श्री कृष्ण।